नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में कोल इंडिया स्टॉक को डिस्कस करेंगे। कोल इंडिया ने अपने क्वार्टरली नंबर्स डिक्लेयर करे, नंबर्स काफी आउटस्टैंडिंग रहा। पिछले दो तीन साल के ट्रेंड को देखें तो स्टॉक 100 से 500 यानी मोर देन 400% के रिटर्न टेक्निकली इस स्टॉक ने दिए और अभी भी इसके व्यूज, मेरे व्यूज इस स्टॉक के रिगार्डिंग काफी स्ट्रांग है। यहाँ लोअर प्राइस से देखेंगे तो लगभग लगभग स्टॉक ने 400% तक के रिटर्न दिए हैं। आज इस स्टॉक ने अपने Q1 के नंबर्स को डिक्लेयर करा, तो इसके Q1 के नंबर्स को समझें। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर चैनल को शेयर करेंगे। और प्रीमियम टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, उसको ज्वाइन करें, वहां से आप हमारी एक्यूरेसी को समझ पाएंगे। नेट प्रॉफिट 4.2% का ग्रोथ दिखा, 10,498 करोड़ से 10,943 करोड़ हुआ। रेवेन्यू फ्लैट पॉजिटिव रहा 36,464.6 करोड़ का। ईबिटा देखेंगे तो फ्लैट पॉजिटिव रहा और मार्जिन देखेंगे तो मार्जिन भी जो है फ्लैट पॉजिटिव देखने को मिला है। तो थोड़ा मैं आपको इसके क्वार्टरली नंबर्स को डायरेक्ट पीडीएफ के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप समझ पाएं, क्योंकि ये स्क्रीनर पे अभी अपडेट नहीं हुआ है। यहाँ सबसे पहले रेवेन्यू देखें तो कंपनी की रेवेन्यू जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ी है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ी घटी है। रेवेन्यू फ्रॉम सेल्स देखें या फिर अदर ऑपरेशनल इनकम देखें तो अदर ऑपरेशनल इनकम जो है वो तो दोनों ही बेसिस पे बेटर रहा, लेकिन सेल्स के नंबर्स थोड़े क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे वीक रहे। इसके अलावे कंपनी के जो एक्सपेंसेस रहा है, जो एक्सपेंसेस रहा है यहाँ देखेंगे तो कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस भी नैरो डाउन रहा है, यहाँ देख सॉरी बढ़ते हुए दिखा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के नंबर्स देखें तो एक्सपेंसेस भी थोड़े कम रहे हैं। अगर कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी की बात की जाए तो इस समय कंपनी ने जो प्रॉफिटेबिलिटी डिक्लेयर करा है, यहाँ इस कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी को अगर देखें तो profit loss before share of joint venture, तो यहाँ देखेंगे फोर्टी फोर्टीन थाउजेंड सिक्सटी वन करोड़ का रहा, जो कि हाईएस्ट एवर रहा। लेकिन अगर यहाँ देखेंगे बिफोर टैक्सेशन, बिफोर टैक्सेशन के प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो आपको हाईएस्ट एवर प्रॉफिटेबिलिटी दिखेगी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी। लेकिन आगे अगर इस स्टॉक में आप देखेंगे कि जो प्रॉफिटेबिलिटी या लॉस को अगर टैक्स को हटा दें तो उसके बाद 10,943 करोड़ का रहा है, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दोनों ही नंबर्स देखेंगे तो बढ़ते हुए दिखे हैं। थोड़े बहुत सेल्स के नंबर देखेंगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा वीक रहा, जबकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बेटर रहा, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो काफी बेटर रही है, वो चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें या फिर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो ये नंबर्स बेटर रहे। ईपीएस देखेंगे तो कंपनी का ईपीएस भी जो है ग्रोथ होते हुए दिखा है, तो ओवरऑल नंबर काफी आउटस्टैंडिंग रहा।
इसके अलावा कंपनी की जो डिलीवरी है वो रिसेंट में बेटर रही है, टेक्निकल ट्रेंड बेटर रहा है, आउट परफॉर्मिंग रहा है। और अगर इसके चार्ट को देखें तो फोर्थ जून के जो रिट्रेसमेंट रहे थे, यहाँ से जो ब्रेकडाउन हुआ था, इसको यहाँ पे थोड़ा रिट्रेस करा और अगेन ब्रेकआउट करा, यानी प्रोबेबिलिटी ये ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। वीकनेस जो है 494 के नीचे ही होगा और प्रोबेबिलिटी ये जो डेप्थ है ये टारगेट यानी स्टॉक 542 600 के short to medium term trade.